मतलब उनको धन्यवाद।
हाँ।
और तरुण मपुड़ियों था।
मेन ये खान पीना की दिक्कत है ना मेन। दोस्तों welcome again. तो जैसे कि मैंने कल की वीडियो में बताया था कि मैं थापली गांव में जा रखा था दादी से मिलने के लिए, लेकिन वो कल मिल नहीं पाई। तो आज जा रहे हैं सुबह सुबह। आज काफ़ी जल्दी उठ गए थे, सात बजे तक मैं रेडी भी हो गया था। अभी के टाइम पर आठ बजने वाली है। तो अभी ऐसा करते हैं कि सुबह सुबह निकलते हैं उनसे मिलने के लिए। थोड़ा सा अपन चाय पानी पी लेता है यार। तो एक बोला बासी रोटी, अभी हमारा खाना नहीं बनाना सुबह का, तो मम्मी कह रही है एक रोटी खा के चले जाते हैं, अभी रात की रोटी है दरअसल। कोई बात नहीं, अब मम्मी क्या बोले यार, मम्मी अब खाली पेट नहीं जाने देती है।
ये रोटी खा
<laughs> और साथ में वहाँ पर मम्मी ना खाना बना रही है बाहर आउटर में। सुबह की धूप देखो कितनी प्यारी खिली है ना, बहुत प्यारी, मतलब मज़ा आ रहा है इस धूप में। हल्की फुल्की धूप है, महसूस भी नहीं हो रही है। और सुबह सुबह का टाइम है, तो सुबह के टाइम पर अगर धूप जैसे आती है ना तो अलग ही अलग ही एनर्जी देखने को मिलती है मतलब शरीर में। और आज थोड़ा सा उस दादी से मिलेंगे, थोड़ा बात करेंगे क्या प्रॉब्लम्स हैं, जो मैंने कल चीज़ें सुनी थी क्या वो सच है कि नहीं है, वो चीज़ें पता चल जाएगी हमें। तो देखते हैं। तो अभी ऐसा करता हूँ, पहले मैं चाय कंप्लीट करता हूँ और उसके बाद में निकलते हैं फिर फटाफट से। मौसम देखो कितना प्यारा आ रहा है ना, कितना प्यारा भाई साहब। तो अभी ऐसा करते हैं कि चलते हैं टाइम से, अपना जो भी है मतलब ब्रेकफास्ट तो नहीं हुआ, खैर बाद में आके कर लेंगे, दिन का खाना कर लेंगे। और अभी ऐसा करते हैं कि निकलते हैं।
रोज छनी रोज मन बुढ़ी वाली मोली।
बोले करता दरअसल ये मेरी बुड्ढी है ना, मतलब कि मेरे पापा की बुआ, ठीक है। और हमेशा मैं यहीं पे देखता हूँ।
रोज मन छनी में रहन मोल छनी। <laughs> चौबीस घंटा छनी में रहन।
गोबर को ना पीस पीस किया जा रहा है ऐसे करके, देख रहे सुखाया जा रहा है, जैसे कि सूखने के बाद में फिर खेत में डाल देंगे ना।
और
और हमारे गांव की लाला चाची देख रहे सुबह सुबह कपड़े धो रही हैं। सुबह सुबह मतलब ठंड नहीं लगे ऐसे कपड़े धोते भीगी तुम्हारे,
ना आदत पड़ आदत पड़ गया। कपड़ा पान मोड़चा पनेरा में।
बाप रे। अच्छा अच्छा, तो निकलते हैं भाई और सीधा उधर को ही मिलते हैं आपसे। तो अगेन थापली गांव में पहुंच गए और जल्दी से चलते हैं, दादी से मिलाते हैं। यहाँ से ये नीचे थापली गांव दिखाई दे रहा है पूरा का पूरा, जबकि मैंने कल भी दिखाया था आपको। काफ़ी प्यारा, काफ़ी अच्छी जगह पे बसा हुआ है। तो दादी के घर पे पहुंच गए भाई, आज दादी मिल गई। मैं ब्याल ब्याचा आपसे मिलने को, ब्याल आप घास को चल गए जान घास लकड़ू को।
लकड़ू को गा घास को।
हाँ हाँ, तो ये है दादी, यहाँ पर रहती है। और कुछ दिन पहले बोल ना मिलो मेरे के दोबारा में।
हाँ बुए दिन
हाँ हाँ, तो यहाँ मन में लोले एक बार दादी से मिलने को जिंदा दोबारा। हाँ, तो और हो गया खान पीना आपके?
हाँ तुम खाया
अच्छा बढ़िया। हाँ ख्याल हाँ खा के खा के।
खा खाया के ओ
हाँ अच्छा, तो ये आपका घर है?
हाँ
अच्छा ये ये हिस्सा ना दादी का इतना ही घर है भाई, मतलब ये वाला हिस्सा जिसमें दादी अभी रहती है।
हाँ
और ये नीचे दादी का किचन है।
हाँ
तो चलो बात कर दे आपसे, ठीक है कुछ?
हाँ
और जनता चाकू चाप बारह पहले ना। तो अभी के टाइम पर सुबह सुबह दादी के घर पे पहुंच गए। वैसे मैंने थोड़ी देर पहले मिला ही दिया दादी से, और अभी कुछ दिन पहले मैंने दादी से मिला था जब दादी हल्दी लेके आई थी, तो उस टाइम पर पता चला था कि इनकी हालत मतलब बहुत बुरी कंडीशन की दौर पे से गुजर रही है अभी के टाइम पे। और जब मैं कल यहाँ पर आया था तो कल जो मैंने यहाँ पर लोगों से पूछा ये सब चीज़ें, तो काफ़ी मतलब वो बोलते हैं ना बहुत ही गलत हो रहा है कहीं ना कहीं ना। थोड़ा बहुत मुझे बोलने में भी अंदर से मतलब इनकी सिचुएशन सुन के अजीब सा फील हो रहा है। तो दादी का एक बार थोड़ा सा घर दिखा देता हूँ मैं, किचन दिखाता हूँ पहले। दादी आप क्या करते शुरू कर दे, ठीक है। तो ये वाला दादी का किचन है, मैं एक बार लाइट लगा लेता हूँ। तो ये है दादी का किचन। अच्छा ये कहीं बने आप खाना पीना है, तो यहाँ पर एक खाना पीना बनाती है, गैस गूस कुछ भी नहीं है ना, गैस नहीं है, कुछ नहीं है, उज्जवल उससे भी नहीं मिला, किसी ने दिया नहीं, मतलब सरकार से मिला ही नहीं ना आपको, सरकार बेटा मिल नहीं जाते।
हाँ हाँ ना। क्या तो वो नहीं तो का खान को नहीं बताओ मौल ले जाना वो करदा है पैसा भी नहीं रख दिया है।
हाँ। अच्छा।
पैसों को लो पैसा लो पैसा और नहीं दूर में तो झगड़ा और लौड़ थब खिंचनी लौड़ा भी के पैसा नहीं दिए और अपन बुआ को बोल ये जब मैं पास पास तब लूची का तीन हजार ली गए।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
अब मेरे को बोल वहाँ का बुआ बोले एक हजार दिया
अच्छा अच्छा कुल लिखदा
बुआरी
और कोई समस्या छै
ना और कितना।
मेन ये खान पीना की दिक्कत है ना मेन।
खान पीन में आप मी मी तो तापे पका मैं आप खान वो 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 दिया रा वा खानो राशन को ये।
अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ, जब बोला इनको राशन मिलती है तो राशन लेने के लिए आ जाते हैं और राशन फिर लेकर चले जाते हैं ना। तो ये वाली सिचुएशन अभी के टाइम पे दादी की। मत ही रहना आप एक बार मत्थी दिखा सकते हैं? तो ये वाला ऊपर वाला हिस्सा जहाँ पर दादी रह, रहा करती है, यानी कि अच्छा कल की राशन मिली है बोला।
मैं राशन नहीं था अब ली जाना है।
अच्छा तो आप तो ये नहीं बोल देना कि आप घर में रहते अकेला रहते पैसा कुछ नहीं चाहिए तो आप बटका लिखना गए।
ना ना आज बुनी बाल पासी आई म फ़ोन पर आई कि उनको बोले कि दस हजार रुपये दे मिल का दिन मिल बाल तो मिल दिन था मैं था कि मिल दिन तुम
हाँ। अच्छा। अरे मैं इसको हिंदी में बताता हूँ क्या करिए दादी कि दादी को अभी परसों बोला फ़ोन आया जिसमें कि ये बोला गया कि दादी को कि दस हज़ार रुपये दे। दादी ने बोला कि मेरे पास में कहाँ से आएंगे पैसे, ठीक है वो तो तुम्हें देने चाहिए थे मुझे पैसे, मैं कहाँ से दूंगी बोला। दिहाड़ी दूड़ी तो कुछ नहीं मिले दोल ना, आप उम्र कब कब आया?
वही बोल नब्बे।
तो दादी की उम्र है जो लगभग बोला अस्सी के लगभग है। तो इतने बुज़ुर्ग अवस्था में जानवर भी पाल रखे हैं। घोड़ा भी पलियाची एक।
एक हाँ एक लौटा ये गौड़
और हाँ जब मैं कल आया था ना यहाँ पे तो दरअसल कल मुझे दादी मिली नहीं थी तो दादी बोला घास लकड़ी के लिए जा रखी थी, घास लकड़ी के लिए, गाय के लिए लेने के लिए। इनकी इतनी बुरी हालत हो रखी है, इतनी बुरी हालत हो रखी है कि अब क्या करें मतलब वो करना ही पड़ेगा, वो मजबूरी हो चुकी है इस उम्र में काम करने की ना। क्या बोलूँ यार, मैं बोल नहीं सकता हूँ अभी के टाइम पे कुछ भी। भीतर रहना चाह आप?
हाँ
अच्छा। तो ये इनकी छोटा सा कमरा है, घर है, बस इतनी ना घर, ये से ज़्यादा नीचे।
हाँ ना।
अच्छा अच्छा। आप तो ना ज़रूरत के कैसे वो बताइए, ठीक है? क्या क्या ज़रूरत है आप तो ना बतावा।
क्या पक्का कपड़ा नहीं मैं घर में
अच्छा दादी के पास में गर्म कपड़े नहीं है जो उनको ज़रूरत है, और
और और और वो क्या खा पैसों की जरूरत पैसा नहीं रहता।
पैस, पैसे नहीं है बोला इनके पास में। राशन पानी कुछ
राशन पानी तो जरा जरा आधा आधा वो ले जान जरा मेरे को रह जान ना जरा जरा।
थोड़ा सा बचत है तो थोड़ा सा बोला राशन बच जाती है। आप दाल मिले चाहते ना
ना।
बाज़ार बटे लांदा चा खरीद की।
जब पैसा रहा तब।
जब जब पैसे रहते हैं तब जाके ये दालें खरीद पाती हैं, अदरवाइज़ बिना दाल की है, बिना दाल के बनाते हैं खाना।
हाँ पता पुता लाम तो सिर का वहाँ का पता।
दादी कह रही हैं कि बोला जब पैसे पूसे नहीं होते हैं, दालें नहीं होती है तो, तो बोला ये पत्ते पुत्ते को कर दिया ये सब चीज़ें यार, कैसी बुरी हालत हो रखी है। आप कभी जानक नहीं बना आप बच्चों दगड़ी?
ना। ये पेट गम ये दवा कोटार छऊ बराई।
हाँ। हाँ।
अरे मुआ कुई झगड़ा मेरे खुटी वो वो है क्या मेरे खुट भी तो जाम।
अच्छा।
खुट भी जाम था।
हाँ।
और तब खुट जाकर मोट हो गया।
अच्छा।
और कहीं बैठना भीतर कहीं नहीं गया सब में आई। और तब झगड़ा झगड़ा तब मेरे बाद में ऐसा दिया फटा।
अच्छा। वो बोला एक बार गई थी बोला कोटद्वार, तो वहाँ पर भी झगड़े बहुत सारे हुए थे और उसकी वजह से बोला फिर घर आ गई ना, जो भी है मतलब ये सारी परेशानियाँ। बच्चा कुछ नहीं बोल दी ना।
ना के
तो ये ये है दादी का अंदर का कमरा, ठीक है, यहाँ पर दादी रहा करती है। बिस्तर भी नहीं आप में क्या ढंग से?
यो ये मेरा बिस्तरा।
अच्छा। अरे यार, तो ये है दादी का घर जो कि मैंने थोड़ा बहुत अंदर से भी दिखा दिया। प्रॉब्लम्स तो काफ़ी सारी हैं, समस्याएं काफ़ी सारी हैं दादी की। जैसे कि उन्होंने बताया कि खाने पीने के लिए नहीं होता है, कपड़े पहनने के लिए नहीं है। जब मैं पिछली बार आया था तो इसी इन्हीं कपड़ों में थी दादी, और लिटरली मतलब अभी के टाइम पर इनकी हालत देखो बहुत, अभी ठंडियों का टाइम है, ठंडियों के टाइम पे एक ब्लाउज ओढ़ के चल रही है, मतलब बहुत बुरी हालत है, बहुत बुरी हालत। तो दादी बताना शुरू करो, और समस्याएं क्या क्या हैं आपको?
और कुछ नहीं था।
और कुछ नहीं है, मतलब मेन जो समस्याएं थी आपकी वो यही थी जो आपने बताई ना, खाने पीने रहने की दिक्कत है, झगड़ा हो रहा है, ये सब चीज़ें। मारपीट तो नहीं होती आपके साथ में?
ना अब नहीं होती।
अब नहीं होती है, पहले हुआ करती थी। अच्छा, और जब पहले हुआ करती थी तो कितने टाइम पहले हुआ करती थी?
दुई साल पहले।
दो साल पहले के टाइम पे इनके साथ में बोला मारपीट भी हुआ करती थी। तो ये बहुत ही वैसी सिचुएशन है, क्या बोलूँ मतलब इस बारे में ना। और कुछ ज़रूरत आप ते मतलब एक्स्ट्रा कुछ?
और
अब सुनो, आप ते ना अब हर महीना मिलने को कोई ना कोई आलू, मतलब कि आपको हर महीने मिलने के लिए कोई ना कोई हमारी तरफ से आएगा, ठीक है। आपका हाल चाल पूछ के जाएगा। आपको कोई समस्या होती है, पैसे की दिक्कत होती है, खाने पीने की दिक्कत होती है, तो आप उस केस में हमें बताएंगे, ठीक है। आप पर कोई वो नहीं करेगा झगड़ा झुगड़ा या फिर ये हाथापाई कुछ नहीं करेगा। और कोई करेगा तो वो उसका नाम, उसका पता जो भी है, चाहे वो आपके घर का हो, वो हमें आके बताना है, ठीक है। हम उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। अगर कोई बुजुर्ग आदमी पे कोई हाथ उठाता है, कुछ भी करता है, तो उसे कम से कम तीन से पाँच साल जेल जाना पड़ेगा इस केस में, ठीक है। तो वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि अगर आपके साथ में कुछ भी ऐसा होता है तो आपको हमें आके बताना वो चीज़, ठीक है ना। आपका जो खर्चा पानी जो भी होगा मंथली मंथली, वो हम आपको जो भी है हज़ार पंद्रह सौ दो हज़ार तक देते रहेंगे, ठीक है ना। और अभी भी मैं आपके लिए लेकर ही आया था, तो कुछ अभी आपको देकर जा रहा हूँ। अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो आगे चल के बताना मुझे, ठीक है। थोड़ा सा पैसा निकाल लेता हूँ पहले। एक दो तीन चार पाँच, ये पच्चीस सौ है, ठीक है दादी। इसमें से पंद्रह सौ रुपये आपको ऊर्जा फाउंडेशन दे रही है, ठीक है, जो कि आपको, आप कल घर पे रहोगे, हम ना कल आपसे एक बार फिर से मिलने आएंगे, ठीक है, जो आपको हर महीने महीने आपकी मदद करते रहेंगे, ठीक है। और आपके लिए कल हम खाना पीना, कपड़े, कंबल जो भी है वो सब चीज़ें लेके आएंगे, ठीक है ना। कल या फिर परसों, मतलब दो दिन के भीतर भीतर। आपसे अगर ये पैसे कोई भी छीनता है, कैसे भी करके आप पे दबाव बनाता है, कुछ भी करता है, तो आप हमें उसके शिकायत करेंगे, ठीक है। हम उस पर आगे चल के जो भी है कार्रवाई करेंगे आगे चल के। अब घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है दादी। तो आप ये पैसे रखो, आगे चल के कोई और ज़रूरत पड़ती है तो बताना है आगे चल के, ठीक है। मैं आपको अपना नंबर दे दूंगा, आप उस पर किसी से भी फ़ोन करवा लेना, ठीक है। ये सब चीज़ें हैं। और कुछ चाहिए आपको?
ना और।
और कुछ नहीं चाहिए? ठीक है। तो ये थी दादी की सिचुएशन जो कि अभी के टाइम पर हो रखी है ना, बहुत बुरी कंडीशन हो रखी है। और देखते हैं यहाँ पर भी लोगों से बात करते हैं। अगर इनके साथ में आगे चल के कुछ भी होता है तो हमें बेसिकली एक पक्का एविडेंस चाहिए होगा आगे चल के कार्रवाई करने के लिए ना। तो एक बार लोगों से बात करते हैं इसके बारे में सो that कि आगे चल के एक एविडेंस बन पाए और हम उसके खिलाफ जो भी इनको परेशान करते हैं सब चीज़ें, उनके खिलाफ एक कार्रवाई भी कर पाएँ। ठीक है दादी, आप अपना काम करो और भोले गौरम रही है ना सर, ठीक है? मैं आप तने मत ही प्रधान को फ़ोन कर दूँ मैं, ठीक है ना?
बाल परसों
हाँ मैं भोल या फिर परसों को ना आप तुम्हें पहले ये गाँव में आप गाँव में फ़ोन कर दो कि क्या मतलब ठीक है ना? आप तो बता देला कि कै दिन घर में रहना, बोल रहना या परसों रहना। तो आप तो मिलने को आप लोग आला हर महीना महीना में या फिर पंद्रह दिन में आप खबर लेने को आला लोग, ठीक है ना? ठीक है? आप तो कोई भी परेशानी नहीं होना, ठीक है? मेरे लगा खर्चा आपको बहुत ना, दो ढाई हज़ार रुपया मंथली बहुत महीना महीना दो ढाई हज़ार बहुत ना, ठीक है? तो हमें तो दीन रहा आप तो ठीक है? और अगर आप तो फिर भी कोई परेशान कर दें तो आप बताइए, हम या फिर क्या दुकानदार में कर दो जब बेटा आप सामान लेंदे वो तो हम हर महीना देना रोला आप सामान लेंदे रहे हैं वो बटे फिर वो कटेण रहा ना वो धीरे धीरे तो वो भी कर सकते हैं हम, ठीक है ना? तो ये सब चीज़ें हैं। दरअसल मुझे ना ऊर्जा फाउंडेशन की तरफ से बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है दादी के रिगार्डिंग। उन्होंने जब दादी की सिचुएशन देखी तो दादी के लिए उन्होंने बहुत चीज़ें करी और इवन वो कल यहाँ पर आने का विजिट भी बना रहे हैं। तो जैसे एक बार आते हैं तो मैं उनको दादी से मिलाऊंगा और जो भी बात करना चाहते हैं वो सब चीज़ें करेंगे। ऊर्जा फाउंडेशन ने ये अश्योर किया है मुझे कि वो दादी को हर महीने कुछ ना कुछ देते रहेंगे और फाइनेंशियली मदद करते रहेंगे। तो अब आगे चल के ऊर्जा फाउंडेशन और कुछ जो मदद भेजी है इसमें वो भेजी है शोभा बिष्ट जी ने भेजी है, जिन्होंने कि ये भी अश्योर किया कि वो कुछ ना कुछ मंथली मंथली करते रहेंगे। तो थैंक यू सो मच. दादी तू कौन कुछ बोलना चाहना चाह जो जो आपको मद, मदद क्या करना चाहिए?
बात के मतलब उनको धन्यवाद।
हाँ
और तरुण में पुड़ियों था।
सिन कुछ नहीं चाहिए, इन कुछ नहीं, ठीक है, कुछ नहीं चाहिए, ठीक है ना दादी? ये आप तक कोई चरणों में पूर्ण जरूरत नहीं कह कभी, ठीक है? आप इतना बुजुर्ग है, ठीक है? बाकी जो भी लोग आपक मदद करना चाहिए आप तो अभी ना कोई कम लोग नहीं दिखना चाहिए, बहुत लोग दिखना चाहिए आप ते, ठीक है? बहुत लोग दिखना चाहिए, लोग आपको ना सामने आना चाहिए, अगना आना चाहिए आपक मदद को, ठीक है? तो आप तो इतना अब चिंता करना जरूरत नहीं, ठीक है? ठीक है दादी, आप अपन काम करो,
साल बनाऊँ तो लाल पानी बनाऊँ
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ये है थापली गांव, लेकिन यहाँ पत्थर सारे जा रहे हैं भाई सुबह सुबह, घर बनाने की तैयारी है। बढ़िया।
अच्छा। बाक हाँ अच्छा। बाकी ये है घर और इसमें दादी रहा करती है। तो अभी ऐसा करते हैं कि यहाँ से चलते हैं टाइम से और घर पे पहुँचते हैं। बहुत सारा काम रुका पड़ा है उसको कंटिन्यू करते हैं आगे ना। ठीक है दादी?
हाँ नमस्ते बाबा।
अच्छा ठीक है नमस्ते दादी ठीक है? अच्छा थापली गांव है भाई कुछ घर बीच बीच में है ना काफ़ी बढ़िया तरीके से। नमस्ते। खोटा धुएना ची आपका? अच्छा मैं समझ खोटा धुएना ची। तो अच्छा अच्छा। नमस्ते। अच्छा ये आपका घर है? अच्छा बढ़िया। सब हल्दी वाले दिख रहे हैं। नमस्ते नमस्ते। बुढ़ी नमस्ते। तो ये मेरी बुढ़ी का घर है दरअसल। नमस्ते भाई नमस्ते। तो बुढ़ी का घर है मैंने कहा एक बार दिखाते हैं। और ये वाला घर सब बढ़िया ना?
अच्छा है। हाँ, बढ़िया है।
बस नमस्ते। तो प्रधान जी भी मिल गए और सब बढ़िया। थापली गांव से भाई घर की तरफ मैं निकल रहा था तो यहाँ पर कुत्ता नहलाया जा रहा है। क्या नाम चाहिए क्या क्या नाम चा?
ओरियो।
ओरियो। ओरियो रखा भाई नाम। मेरे बिच ना इतनी कुत्ता तो वे नवान चो मेरे तो जन हर दूसरे दिन में नवान दे होते की। हाँ और साथ में यहाँ पर ये गाय के लिए मतलब पकाने के लिए रखा जा रहा है, पत्ते सुखाए जा रहे हैं, बाद में पका के खिलाया जाएगा। और इनका घर है ना। अब लकड़ू को, अच्छा घास को, घास को आप लोग बहुत दूर से हैं, वो उस साइड में जाते हैं भाई ये घास के लिए ना, वो जो सामने वाली पहाड़ी दिखाई दे रही है। बहुत मुश्किल हो रहा जीवन चेक। तो चलते हैं यहाँ से वापस और घर की तरफ में निकलते हैं, और कुछ और भी काम है जैसा मैंने इनिशियली बताया था तो उसको भी कंप्लीट करते हैं यार। ये है थापली गांव जो कि काफ़ी प्यारा दिखाई दे रहा है। जैसा मैंने कल बताया था ना, दरअसल पांग से अगर बाइक से आते हैं, नीचे गाड़ी से आते हैं तो ये छः किलोमीटर की दूरी है, लेकिन अगर पैदल आते हैं तो 500 मीटर की दूरी है बस। इधर भी पूरा थापली गांव फैला हुआ है, उस साइड में मरखोला गांव और ऊपर को पांग गांव दिखाई दे रहा है पूरा का पूरा। तो थापली गांव से थोड़ा सा आगे आ गया हूँ, थोड़ा बहुत इस गांव की लोकेशन आपको मैं डिस्क्राइब कर देता हूँ कि ये गांव किस जगह पर है। बेसिकली इस गांव का नाम है थापली गांव, जो कि पांग गांव के सामने पड़ता है। सबसे नियरेस्ट मार्केट है जो बड़ी, वो पांग या फिर किरखू मार्केट है। और यहाँ से जो पाबो की दूरी है वो लगभग 20 किलोमीटर के समथिंग है। और ये जो थापली गांव है ये आता है पाबो ब्लॉक में, pauri garhwal डिस्ट्रिक्ट में, उत्तराखंड में। आप अगर इस गांव की लोकेशन देखना चाहते हैं ओवर दी गूगल मैप, तो आप सीधा ये सर्च कर सकते हैं, थापली पाबो pauri garhwal करके सर्च कर सकते हैं, आपको इस जगह की एग्जैक्ट लोकेशन मिल जाएगी, ये जगह किस जगह पर है। अभी तक जो मैंने दादी से बात करी उससे तो यार बहुत सी चीज़ें प्रेजेंट हुई है, मतलब फील हुई है, और काफ़ी बुरी कंडीशन से हैं।
जो मैंने उनसे बातें करी, ये सब चीज़ें, कुछ चीज़ें वो कैमरे में नहीं बताना चाहती थी तो वो सब चीज़ें मैंने नहीं भी करी। तो चलो जो भी है, जितना भी बताया, लेकिन जो मैंने कल सुना था ना, जितनी भी चीज़ें आसपास के गांव वालों से ये सब चीज़ें, वो भाई सबकी सब मतलब जैसा दादी ने बताया ये सब चीज़ें वीडियो में भी बताया उन्होंने, वो सबकी सब बातें सच है भाई, सबकी सब सच है। तो मैंने अभी ढाई हज़ार रुपये दादी को दिए थे, इसमें फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ ऊर्जा फाउंडेशन ने दिए थे और हज़ार रुपये यशोदा बिष्ट जी ने करे थे, जिसमें कि दादी के पास में जैसे कपड़े नहीं हैं भाई, पूरी सर्दियाँ निकल गई है, पूरी सर्दियाँ, और वो दो ब्लाउज़ पहने हैं। एक क्या होता है यार दो ब्लाउज से, हमारे यहाँ पे इतनी ज़्यादा ठंड होती है शाम के टाइम पर ना, चार से नीचे है डिग्री, मतलब इतना ज़्यादा ठंड है हमारे यहाँ पे, और उसमें मतलब ये ब्लाउज़ में रहना, वो फटे कपड़े हैं, ये सब चीज़ें ना। तो ऊर्जा फाउंडेशन के कुछ मेंबर आ रहे हैं यहाँ पे, तो वो दादी के लिए जो भी है राशन से लेके कपड़े, कंबल, ये सब चीज़ें जितनी भी होती है वो सब चीज़ें लेकर आएंगे और आगे जो मंथली उनको सपोर्ट करते रहेंगे। तो ये कहीं ना कहीं एक बेनिफिशियल हो जाएगा दादी के लिए, जो कि मतलब थोड़ा बहुत सपोर्ट हो जाएगा। और आगे देखो हम कितना कर पाते हैं यार, वो सब चीज़ें आगे सिचुएशन पर डिपेंड करती है। बाकी जिस गांव में मैं जा रखा था वो वो वाला गांव है, वो वाला एरिया। दादी दरअसल हिंदी नहीं समझती है और हिंदी बोल भी नहीं पाती है, तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो वो गढ़वाली भाषा में ही बोली है। काफ़ी चीज़ें तो मैंने हिंदी में आपको बता दिया था कि क्या कह रही है दादी, लेकिन कुछ चीज़ें नहीं बताई, कुछ ऐसे पार्ट्स रह गए होंगे जो मैंने आपको नहीं बताया होगा। लेकिन कई लोग ये भी समझ गए होंगे कि दादी बोलने की कोशिश क्या करी है ना, तो ये सब चीज़ें हैं। अभी के टाइम पर मैं ऐसा कर रहा हूँ कि घर की तरफ मैं जा रहा हूँ, साथ में इस वीडियो को यहीं पर एंड कर रहा हूँ। आगे चल के मैं दादी से जो भी है मिलता रहूँगा, उनसे उनकी अपडेट लेते रहेंगे कि क्या सिचुएशन है, ये सब चीज़ें। अभी आगे बढ़ते हैं, कुछ और फैमिली से भी मिलना है मुझे, तो अभी ऐसा करते हैं कि इसको यहीं पर एंड करते हैं। उम्मीद है कि आप सभी ने इस वीडियो को देखकर समझा होगा कि सिचुएशन क्या है, कैसी है। देखते हैं यार क्या होता आगे चल के। तो मैं ऐसा करता हूँ कि एंड करता हूँ यहीं पे। Facebook पे अगर आपने ये वीडियो देखा है तो Facebook पेज को फॉलो कर देना, YOUTUBE पर देखा है तो YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकॉन भी प्रेस करना, जिससे कि आपको आने वाली अपडेट मिलती रहेगी। और इससे हमारी एक स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी बिल्ड होगी, जस्ट जिससे कि अगर स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी बिल्ड होती है ना तो ऐसे कई सारे लोग हैं जिनके कि हम खुलकर आगे चल के मदद कर पाएंगे। तो मेक श्योर कि आप हमारी कम्युनिटी से जुड़े और जो भी है सपोर्ट करते रहिएगा।